हलो दोस्तों कैसे हो अलिमिनियूम कलासेस में आपका श्वागत है आज मैं आगे हूं निव वीडियो देखे और जैसा कि आप लोग ने कमेंट किया था कि स्क्वाइर फुट कैसे निकालते हैं उसको बताए कि स्लाइडिंग विंडो डोर कुछ भी हो तो उसका स्क्वाइर स्क्वाइर होता है उसको डीEC से समझाओंगा तो वीडियो को लास्त क्या टेखे जैसा कि आप लोग मेरे हर वीडियो पर बहुत सारा प्यार देते हैं बहुत शosed कुमेंट और लाइक भी करते हैं तो इसके लिए बहुत बश्शुक्र या जैसे कि मेरा ये एक वीडियो है ये वीडियो पे बहुत स्सारा प्यार आप लोग वे सकते हैं इसस्द बहुत प्यार दी है और इससे स्पोर्ट करते रहें थाकि मैं ऐसे वीडियो बनाते रहूं और बहुत अच्छा लगा और जो लोग ये ड़ू नहीं देखे हैं इसमें मैं अच मिटर 1-itary five of में यह सब क्या होता है इसे पूरा डीटेल से वताया हूं अगर अगर आप लिया तो यह वीडियो देख लेंगे तो आप लोगत बहुत मुझे तो यह अज़ो जो लोग यह वी वीडियो नहीं देखिया बोस्ट कि लिंक है वहां से जाके क्लिक करके देख सकते हैं यह तो वीडियो को लास्ट में एंड में आप लोग को स्क्रीन पर दिख जाएगा वहां से भी क्लिक करके देख सकते हैं तो बिना टाइम पास की हो चलते वीडियो को सुरू करते हैं और यह वीडियो भी तब आपको बहुत अच्छे से समझ में आगए इसलिए कि इसमें स्क्वाइर फूट बताने वाला हूं कैसे निकालते हैं और है क्या चिरी स्क्वाइर फूट तो इसमें डिटेल से बताने वाला होता है उसमें आपका 12 इंच होता है तो मैं यहीं पर लिख देता आपको समझाने के लिए मतलब कि एक स्क्वाइर फूर्ट ठीक है स्क्वाइर फूर्ट बराबर 144 इंच ओके 144 इंच होता है और संज्डू ते फिट में एक स्क्वाइर 144 इंच होते हैं उससे पेड़े आप वह को समझा देता कि स्क्वाइर फूत कैसे निकालते हैं मालू एक साइज लिए कोई विए स्साइप हो यह तो यह 48 इंच यह है ठीक है कि ऑगे अब इसका ओनला है तो क्रहते निकाल विचंगे मैं कितना फूट का है मतलब वह कि.. बार अन फर तीच भारी न चार तू को अटालइस、 багए मोट्तू है Bin तो चार और गुने चार बराबर 16 मतलब यह 16 स्कॉयर फूट है ओके 16 स्कॉयर फूट मतलब कि यहां से यह है यह 4 भाग में बाटो ₹ij23 यह 4 मतलब ₹-4 2-2-4-4 एक चीच certificate स्वया स्वाट हो गया अब इसी तर से बाट में तो एक फुट ये डो और ये तीन फुट ठील इस तीन फुट ठीच है तो मतलब ये 2, 3 छार फूट हो गया यह भी मलब यह 1 फूट यह 2 फूट यह 3 फूट यह 4 robot इसने भी यह Araद हो यह 1 फूट 2 फूट 3 पूट 4 फूट अभी इस गिन लो यह चार बाइट चार का है तो 4 फूट में कैसे 6 ह Till 10 पर पांच 6 build तो इसको निकाल के दोनों को लिख के बुड़ा कर दो बस हो जाएगा आपका स्कॉयर फूट निकल जाएगा कितना स्कॉयर फूट है इसकॉयर फूट निकल जाएगा आपका तो इस तरह स्कॉयर फूट निकालते हैं यह इंच में है इंच को पहले फिट में कर लो मतलब यह अड़तालीस हैं तो एक चार फिट हो गया सेम तो सेम चार फिट इदर चार फिट इदर दोनों को गुड़ा करोगे तो 16 स्कॉयर फूट आपका आगया ओके अब 144 इंच एक स्कॉयर फूट में मतलब यह एक स्कॉयर फूट होता है एक फूट होना चाहिए मतलब कि मालों यह एक मैं इधर सम्झा देता आपको महलों यह एक मन्तेतने इसके घ्रश है मैं इससा है तो इधर वी बारा इंच इधर से ओफ 12 इंच मतलब कि फीट इधर से- Ref मथा Core क्ारा तो सब्सक्राइं कि मालो यहां से यहां पर तीन फिर यहां पर चार यहां तक पांच फिर यहां तक छे फिर यहां तक साथ यहां तक आठ फिर यहां तक नो फिर यहां तक दस फिर यहां तक ग्यारह और यहां तक बारह ठीक है 12 मतलब कि 12 इंच है इधर से भी नाप लो वही से इधर से भी मानलों यह 0 से शुरू हुआ है तो 0 ही यह जीरो है ठीक है यह फिर यहां से भी अइसा ही चाहिंच यहां पे दो यहां पे तीन ह यहा लास्ट बार बार रहे इंच इधर से भी न आपने पे बाराइंच इधर से भी नापने पर 12 इंच सेम इधर से भी नापने पर 12 इंच इधर से भी नापने पर 12 इंच इस तरह स्क्वाइर फूट निकलता है इधरसे भी ना पोगे, तो 12 inch, इधर से भी ना पोगे, to 12 inch, ओके, यह 1 square foot है, थेक है? आब इही मरलो, इसको कैसे तोन, इसमे तोन inch होंगे, 144 inch होंगे कैसे, ठीक है? 144 inch, यह confusion दूर कर रहा हूं मैं आप लोग का, कि 144 inch होंगे कैसे, तो इसको ऐसा divide कर दो, वीडियो को मैं जल्दी जल्दी भगा देता तो इस साइड में हो गया डिवाइड अब इसको आई से में भी डिवाइड कर देते तो इसको भी जल्दी जल्दी कर देते अब देख सकते हैं मैंने इसको सबको डिवाइड कर दिया मतलब एक इंच का आप खाना बना दिया यहां यह पूरा एक इंच का है हों कि दर से भी नाव एक है यह इंच दो इंच तो इसी तरह ओश 小 सी और टीनिंजрах पर 2 जेघारी और यह दुना चौबीस बारत चीस बारत चोकु ऐसालिस इसके बाद बाराइप पंचे साथ पारधा में 120 उसके बाद बचा दो तो बारह और बारधा दुना 24 बारह में 24 प्लस करोगे तो कितना हो जाएगा 144 तो टोटल यह 144 खाने हो गए मतलब किदर से भी नापोगे तो एक इंच मतलब 12 तो इस तरह 144 होते हैं एक स्क्वाइर फूट में अब इंच में लिखा हुआ है 48 अगर लिखा हुआ है मतलब 40 इंच भाई 48 इसको स्क्वाइर फूट कैसे निकालोगे तो इसको भी मैं बता देता तरीका अभी तो मालो यह मैंने आपको बता दिया बारह से कनवर्ट कर लो सब मतलब बारह फूट निकाल लो फूट को घुडा कर दो तो स्क्वाइर फूट निकल जाएक अब डाइरेट इस इस जल्प है से नीकालने के लिए मैं आप लोगको यही पर लिख देता मालो 48 है 48 गुदि फूती है इसको घुड़ा करोगे यह इसको जितना इंच हो कोई भी जितना इंच लिखे हो यहाँ पर इंच जितना लिखे हो उसको घुड़ा करोगे तो जो आएगा तो यहाँ पे आएगा 48 by 48 to 204 के 24ो आप 324 को हम लोग भाग देंगे अब कितने से भाग देंगे 304 है यहाँ पे लिख लेत ता 304 304 से 304 में हम लोग भाग देंगे कितने का भाग देंगे 144 का मतलब की 144 का क्यों देंगे एक स्कृ Αइर फूट में 144 इंच होता है ठीक है 144 इंच होता है 144 हम लोग वाग देंगे 144 से भाग देंगे 16 स्क्वार फूट आ जाएका थीक है कैसे निकालते हैं यह भी समझ में आ गया होगा तो किसी और चीज पर चाहिए आप लोग को वीडियो तो कॉमेंट करके जरूर बताएं मैं उस पर वीडियो बना दूंगा डीटेल से बनाऊंगा तो वीडियो कैसा लागा प्लीज कॉमेंट करके बताएं और चैनल पर नए हो तो प्ली लाइक सस्क्राइब और बेल आइकन जरूर दबा लें तो आज की वीडियो यही पर खतम करते हैं बाए बाए दोस्तों